अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की वीडियो में मैं आपके साथ सफ़ाई का एक इतना ज़बरदस्त आइडिया शेयर करने जा रही हूँ कि जिसको लेके आप अपने किचन को बहुत ही साफ़ सुथरा और मेंटेन रख सकेंगी। ख़ास तौर पर उन ख़वातीन के लिए जो जॉब करती हैं, उनके पास बहुत कम टाइम होता है, थोड़े से टाइम में उन्होंने अपने घर को मैनेज और मेंटेन रखना होता है, तो किचन के लिए ये ट्रिक बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने किचन टावल लिए हैं। ये आम टिशू आपने नहीं लेना, ना ही टॉयलेट रोल लेना है। ये ख़ासा हार्ड होता है तो यही बेस्ट रहेगा इस रेमेडी के लिए। इसको हमने काट के इसका एक हिस्सा लेना है, यानी हाफ से थोड़ा सा कम हो, इस तरह से इसको थोड़ा हमने शॉर्ट कर लेना है। तेज़ छुरी से ये कटेगा, तेज़ नाइफ़ हो, बड़ी छुरी यूज़ कर लें तो ज़्यादा बेहतर है। एक से जस्ट एक से डेढ़ मिनट में ये कट जाएगा। इसको काट के हमने अलग कर लेना है। बाकी का जो हिस्सा है वो आप किचन के अदर पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं। हमें इतना पार्ट चाहिए इसका। ये देखिए, बाकी का हम साइड पे कर देते हैं। और अब हमें एक ऐसा ही पॉट चाहिए जिसके अंदर ये टिश्यू जो है ये इसके अंदर टॉवल रख हो जाएं और घूम भी सकें। ये देखिए, इस तरह से, जिस तरह से टिश्यू बॉक्स से बाहर टिश्यू निकलता है, इस तरह से हमने इसके अंदर से इसको निकालना है। इसके ऊपर हम पहले निशान लगा लेते हैं, फिर इसको कट कर लेंगे इस तरह से। इतना काफ़ी होगा। अब आपके पास कटर हो, कटर यूज़ कर सकते हैं। छुरी गरम करके इसके साथ भी किया जा सकता है। ये मैंने एक छुरी सेपरेट रखी है, कुछ भी गरम करके काटना होता है तो उसके साथ मैं इजीली इसको कट कर लेती हूँ। ये शार्प भी है और इसको ये गरम भी इजीली हो जाती है। इस तरह से इसके ऊपर से हमने कट लगा लेना है। बहुत आसानी के साथ ये कट जाता है, नाइफ़ गरम हो तो। एक ही दफ़ा गरम करने से ये हो गया था। इसकी चोंच को आगे से दोबारा से गरम कर लिया है ताकि इसको थोड़ा सा और सेट कर लें। ये देखिए, अब यहाँ पे हम एक मिक्सचर तैयार करेंगे। एक कप पानी लिया है मैंने और साथ में हमें हाइड्रोजन परऑक्साइड चाहिए होगी। ये मेडिकल स्टोर पे इजीली अवेलेबल होती है। हाइड्रोजन परऑक्साइड तीस से चालीस रुपए में मिल जाती है और यहाँ थर्टी एम एल मैंने इसके अंदर डाली है, यानी जो सिक्सटी एम एल की बोतल थी वो मैंने आधी इसके अंदर डाल दी है और इस मिक्सचर को मैंने इस बकेट में डाल दिया है, जिससे हमारा जो टिश्यू है ये वेट हो गया है। ये देखिए, और ये इस तरह से इसके अंदर से हम निकाल लेंगे इसके कैप में से। और जो भी सरफेस आपने साफ़ करनी हो, सुबह सुबह जल्दी होती है, आप जस्ट एक टिश्यू निकालें और इस तरह से इसको क्लीन कर दें। हाइड्रोजन परऑक्साइड चूँकि झाग नहीं बनाती है तो इसके ऊपर से आप इसको दोबारा से वाइप करने की ज़रूरत नहीं कि ये एक दफ़ा फेरेंगे तो फिर दोबारा से आप कोई खुश्क टावल यूज़ करेंगे या उसकी झाग को ख़त्म करने के लिए दोबारा से आपको इसके ऊपर कोई कपड़ा फेरना पड़ेगा। आप इसके साथ टैप साफ़ कर सकते हैं, स्टोव साफ़ कर सकते हैं और किचन की जितनी भी सरफेसेस हैं अपनी कैबन्स वगैरह के ऊपर इसको फेर सकते हैं। खाना बनाते हुए पीछे छींटे पड़ जाते हैं स्टोव पे और उसके इर्द गिर्द, वो इजीली आप क्लीन कर सकते हैं। ये फ्रिज के हैंडल ख़ास तौर पे जो बहुत ज़्यादा खुलने की वजह से इसके ऊपर भी हाथ और निशान लग जाते हैं तो वो निशान आप इजीली इसके साथ क्लीन कर सकते हैं। जस्ट आपने एक टिश्यू निकालना है और उसके साथ इस तरह से क्लीन करके इसको आप वेस्ट कर दें। जस्ट ये आपके एक वाइप तैयार हो गए हैं जिस जो आप एक निकालें और इसको क्लीन कर लें। बहुत ही अच्छी क्लीनिंग होती है। हाइड्रोजन परऑक्साइड बहुत ज़बरदस्त क्लीनिंग एजेंट है जो दाग धब्बे बहुत आसानी से साफ़ कर देता है। आपको बहुत ज़्यादा रगड़ने या मलने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट वाइप करें और इसको थ्रो कर दें और निकालते जाएं। ये आप हफ्ता भर यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से निकालें और जो चीज़ भी साफ़ करना चाहें कर सकते हैं। किचन में यूज़ होने वाली और बहुत सारी अशिया, जिस तरह हम कंटेनर्स वगैरह यूज़ करते हैं, ये मेरा एग कंटेनर है, इसको भी इजीली इसी तरह से क्लीन किया जा सकता है। मैंने इसके ऊपर भी जस्ट वाइप किया है और ये इसको दोबारा से चमकने लग गई है। ग्रीस को भी किल कर देता है हाइड्रोजन ऑक्साइड परऑक्साइड। जितनी भी ग्रीस किचन में उड़ती है ऑयल वगैरह, और ये जिस तरह ऑयल की बॉटल है, जग है, इसके ऊपर भी इधर उधर लग जाता है, तो आसानी के साथ आप इसको क्लीन कर सकते हैं। और आपको बाद में ऐसे कपड़े भी वॉश नहीं करने पड़ेंगे जिनके साथ, जिनको ऑयल की चीज़ें साफ़ की हों तो ऑयल लगा हो, अलग से उनको धोना पड़ता है। ये टेबल के ऊपर मैंने इसको रखा है, जस्ट आप एक वाइप निकालें, अपना टेबल क्लीन करें और दोबारा से इसको इजीली इधर नीचे भी रखा जा सकता है कि ये देखने में बड़ा बुरा भी नहीं लगेगा और आपका एक ज़बरदस्त क्लीनिंग एजेंट तैयार है। यकीनन आज की tipsandtricks आपको पसंद आई होंगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक करें। अल्लाह हाफ़िज़।